बिहार के कई इलाकों में बीते कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश और निपाल की ओर से पानी छोड़े जाने के बाद बाड की स्थिती पैदा हो गई है बाड के कारण आम जन जीवन बुरी तरह प्रभावित हुआ है कई गाउं डूब चुके हैं और कईयों पर डूबने का खत्रा मंडरा रहा है नदियां ग्रामीन इलाकों में गरीबों के आशियानी को देखते ही देखते निगल रही है बिहार के अरईया में तो बाड से हालात बिगरते जा रही है नूना नदी में पानी तेजी से बढ़ रहा है जिसकी वज़े से आसपास के कई गाउं में नदी का पानी गुज गया है तस्वीरों में देखिये कैसे गाउं के अंदर घुटनों से उपर तक पानी भरा दिखाई दे रहा है ऐसे में लोग जान बचाने के लिए गाउं छोड़ कर किसी सुरक्षित जगा जाने के लिए मजबूर है नदियों में उफान से गाउं से शेहर तक तबाही का आलम है लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है पूर्णिया जिले में नदी की कटाव की वज़े से देखते ही देखते एक प्राथमिक स्कूल जमीन दोज हो गया लोगों ने बताया कि बाड़ की वज़े से कनकईय नदी तेजी से किनारे को काटती जा रही है जिसे लेकर कई बार अधिकारियों को जानकारी दी गई लेकिन किसी ने भी इस पर ध्यान नहीं दिया बिहार की कई जिलों में बाड से हाहाकार की स्थिती बनी हुई है गंडक और सिकरहना नदियां उफान पर हैं और लगातार नए इलाकों में कहर बरपाती जा रही है पश्चिम चमपारण की इन तस्वीरों को देखिये सिक रहना नदी में एक नाव पलटने से चीक पुखार मच गई इस खौफनाक मंजर को देख कर वहां मौजूद लोग बुरी तरह घबरा गए कुछ लोग तो डूपते लोगों को बचाने के लिए नदी में कूट पड़े राहत की बात ये रही कि सब को सुरक्षित बचा लिया गया मताया गया कि नाव इसले डूबी क्यूंकि उसमें 25 लोग सवार थे जबकि नाव में सिर्फ 10-15 लोग ही बैट सकते थे यही वज़ा रही कि नदी में पहुँचते ही नाव का संतूलन बिगड गया और थोड़ी दूर जाने के बाद ही वो डूब गई सीता मड़ी के हालात कुछ अलग नहीं है बागमती नदी की तेज धार की वज़े से कई गामों को जोडने वाला पुल बह गया जिसके बाद कई गामों पर डूबने का खत्रा मनराने लगा है सडके, कच्चे रास्ते, सब पानी में समा गए हर साल बारिश और नेपाल से आने वाली नदियों में उफान से उतरी बिहार में बाड की स्थिती गंभीर बनी रहती है बाड के तांडव से ना जाने कितने घर देखते ही देखते इस सेकेंड में नदी की तेज धारा में जमी दोज हो जाते हैं लेकिन इनकी सुद लेने वाला कोई नहीं है गाव के लोग इस बाड में बुरी तरह तरस्त हैं जहां गाडियां चलती थी, वहां अब नावें चलने लगी है